अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? लेदर की जैकेट मेल्स और फीमेल दोनों में यकसा मकबूल है। ख़वातीन भी इसको इतना ही पसंद करती हैं जितना कि मर्द हज़रात पसंद करते हैं। ये फ़ैशन में भी हमेशा ही इन रहती है, तो अगर इसकी प्रॉपर क्लीनिंग का ख़याल ना रखा जाए तो ये बहुत बुरी तरह से ख़राब हो जाती है। इसका लेदर जो है वो पिपड़ियाँ बन के उतरना शुरू हो जाता है और ये पहनने के काबिल नहीं रहती। ये देखिए, इस तरह से समटाइम इसका जो लेदर है वो थोड़ा थोड़ा उतरना शुरू हो जाता है, इसमें क्रैक्स आ जाते हैं जिससे ये अच्छी नहीं लगती। एक तो मैं आज आपके साथ इसकी क्लीनिंग शेयर करूंगी कि आप इसको घर में किस तरह से ड्राई क्लीन कर सकते हैं, अंदर से और बाहर से भी, और इसके साथ साथ मैं इसको पॉलिश करने का भी तरीका आपके साथ शेयर करूंगी कि आप घर में इसको किस तरह से पॉलिश कर सकते हैं। इसका कलर समटाइम बहुत ज़्यादा फेड हो जाता है, उड़ जाता है और हर जगह एक जैसा कलर नहीं रहता, कहीं कहीं डिफरेंट हो जाता है, तो उसको भी मैं कवर करना और बाद में इसकी स्मेल दूर करना, ये सारी चीज़ें आपसे शेयर करूँगी। इसके लिए हमें चाहिए होगा वाइट पेट्रोल और एक सूती टावल। ये वाइट जो पेट्रोल है ये हर जगह इजीली अवेलेबल होता है। अगर ये वाइट पेट्रोल ना यूज़ करना चाहें आप, यानी अवेलेबल ना हो, तो आप सिंपल जो हमारी बाइक्स में, गाड़ियों में जो पेट्रोल यूज़ होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये पेट्रोल जो होता है ये एक तो इसके दाग भी आसानी से साफ़ करेगा और दूसरा ये डस्ट को बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन कर देता है। आपने इस तरह एक सूती टावल के ऊपर इसको लगाना है थोड़ा थोड़ा और इसके ऊपर इस तरह से दबा दबा के फेरते जाना है। जितनी भी इसके ऊपर डस्ट होगी या किसी भी चीज़ के दाग लगे होंगे, मैल के स्टेन्स होंगे, ये सारे इसमें बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन हो जाएंगे। ये देखिए, लेकिन ये बहुत जल्दी उड़ने लग जाता है। आप इसको थोड़ा सा कपड़े पे डालेंगे तो यूज़ करेंगे, थोड़े से सेकंड्स के बाद ही आपका कपड़ा बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। और अगर आपने इसको कटोरी वगैरह में डाल के रखा होगा तो वो भी उड़ जाएगा। इसको बंद ही यूज़ करें और थोड़ा थोड़ा लगाते जाएं और इस्तेमाल करते जाएं। इस तरह से हर जगह से इसकी प्रॉपर क्लीनिंग करें। जैसे ही टावल खुश्क हो और पेट्रोल लगा लें। इसको अगर आप पानी से वाश करेंगे तो ये जैकेट ख़राब हो जाएगी। लेदर जो होता है, जो प्योर लेदर होता है वो तो ठीक रह जाता है, लेकिन ये जो होता है जैकेट्स आमतौर पर आजकल ब्रांड्स पे अवेलेबल हैं, ये प्योर लेदर नहीं होता। तो इसको अगर पानी से आप साफ़ करने की कोशिश करेंगे, सर्फ वगैरह यूज़ करेंगे तो ये इसके लिए ठीक नहीं होगा। आपने इसकी ड्राई क्लीनिंग ही करनी है अच्छी तरह से, इसका कोई भी पार्ट रहे ना। मैंने भी इसी तरह से थोड़ा थोड़ा मैं पेट्रोल लगाती जा रही हूँ और हर जगह से इसकी क्लीनिंग कर रही हूँ। आप चाहें तो ग्लव्स भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा डेंजरस नहीं है हैंड्स के लिए। अगर आपके कट वगैरह लगा हो हाथों पे तो फिर आप ग्लव्स ज़रूर यूज़ करें।
बाजुओं पे इस जगह निशान लग जाते हैं अक्सर। ये जब हम जैकेट पहनी होती है तो बाजू वगैरह टेबल पे लगते हैं तो उस जगह पे निशान भी पड़ जाते हैं और उस जगह से लेदर भी ज़्यादा ख़राब होना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे पॉलिश की भी ज़रूरत है। ये जो अंदर का हिस्सा है इसका, ये माइक्रोफाइबर टावल टाइप है, तो इसकी भी इसी तरह से क्लीनिंग करेंगे पेट्रोल के साथ ही। ये अंदर के हिस्सों पे थोड़ा सा मैल कुचैल जम जाता है, तो इसकी भी क्लीनिंग बहुत ही ज़रूरी होती है। सीज़न के एंड में जब आप पूरा सीज़न इसको यूज़ कर लें तो उसी तरह से आप इसको ना लटकाएं। अगर आप उसी तरह से रख देंगे तो इसमें से स्मेल भी आने लग जाएगी और ये इसका लेदर भी ठीक नहीं रहेगा, इसलिए इसे ड्राई क्लीनिंग की ज़रूरत होती है। तो बहुत ही कम पैसों में इस तरह से आप इसे घर में ही क्लीन कर सकते हैं। अपनी बाइक से पेट्रोल निकालें तो उसके साथ आप इसको अंदर से बाहर से हर जगह से क्लीन कर लें। और समटाइम इस तरह से फैड हो जाती है, कलर कहीं पे और होता है, कहीं पे और ज़्यादा यूज़ के साथ, या समटाइम नहीं होती है, क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती तो कलर ख़राब हो जाता है। इसके लिए हम पॉलिश करेंगे इसको। आप किसी भी ब्रांड की अच्छी सी सेम कलर की पॉलिश ले लें। अगर आपकी जैकेट ब्लैक है तो ब्लैक ले लें। मेरे पास ये रेड जैकेट है, मैरून है, तो मैं यही वाली मैरून पॉलिश यूज़ कर रही हूँ। साथ में वही पेट्रोल, इसके कैप में मैंने थोड़ा सा पेट्रोल निकाला है। और आप ब्रश यूज़ कर सकते हैं, कोई भी न्यू ब्रश हो, या फिर आप पेंट वाला ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। मैं वेलवेट के कपड़ों के लिए ये ब्रश यूज़ करती हूँ, तो यही ब्रश मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। ब्रश पे पॉलिश लगाएंगे और उसको पेट्रोल से मज़ीद थोड़ा सा गीला कर लेंगे, क्योंकि पॉलिश बहुत ज़्यादा थिक होती है। यहाँ पे स्क्रैचेस लगे हुए हैं, थोड़ा थोड़ा लेदर उखड़ा हुआ है, तो इस जगह पे पॉलिश की ज़्यादा ज़रूरत है। ये मैं इस जगह पे थोड़ा ज़्यादा करूँगी। आप देख सकते हैं इसमें कितनी शाइन आ रही है और कलर भी इसका कितना खूबसूरत लग रहा है। ये बिल्कुल इस तरह हो जाएगी जैसे आपने अभी बाज़ार से परचेज़ की है, बिल्कुल इसकी नई लुक हो जाती है। थोड़ी सी एफ़र्ट की ज़रूरत होती है। अगर आप इसे इसे मशीन में डाल देंगे तो ये नेक्स्ट टाइम यूज़ के काबिल नहीं रहेगी। आप इसमें डिफरेंस देख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 मिनट लगेंगे और आपकी जैकेट जो है वो थोड़े से पैसों में बिल्कुल न्यू हो जाएगी। कोई भी पार्ट रहना नहीं चाहिए। बाजू आगे से पीछे से, यही दोनों चीज़ें मिक्स करते जाएंगे और लगाते जाएंगे।
अब दूसरी बात कि ये दोनों चीज़ों में स्मेल होती है, तो जब हम पूरी जैकेट पे ये अप्लाई कर लेंगे तो इसमें से स्मेल आनी शुरू हो जाएगी। तो उसका बेस्ट सोल्यूशन ये है कि आप इसे हैंगर पे डालें और तीन से चार घंटे के लिए आप इसे खुली हवा में लटका दें, विंडो में लटका दें या टेरेस वगैरह में, या जहाँ भी आप कपड़े खुश्क करते हैं धोने के बाद इसको उस जगह लटका दें। तीन से चार घंटे के बाद इसकी स्मेल जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और जैकेट आपकी बिल्कुल ही न्यू हो जाएगी। ये देखिए, इसकी ज़िप्स वगैरह ओपन करके अंदर जगह है, यहाँ पे कुछ थोड़ी सी मैल भी लगी हुई है, तो उसको भी इसी तरह से क्लीन करेंगे। सिंपल पेट्रोल के साथ मैं कर रही हूँ। फ़ौरन ही इसकी सारी अंदर से जो डस्ट वगैरह जमा हुई हुई थी फ़ौरन ही उतर गई है और पॉलिश भी इसी तरह से कर लेंगे। ये देखिए, पॉलिश आमतौर पर ये जो चंद एक कलर्स होते हैं जैकेट्स के, इन कलर की पॉलिश आमतौर पर घर में मौजूद होती है। पेट्रोल आप अपने घर से यूज़ कर सकते हैं, तो आप बहुत ही किफ़ायत से इसको अपने घर में ही ड्राई क्लीन कर सकते हैं। इसके बरक्स अगर आप बाज़ार से ड्राई क्लीन कराएंगे तो अच्छे खासे पैसे ले लेते हैं वो इसके। इसके बाद आप इसे किसी भी शापर में, बड़े शापर में इसको कवर करके हैंगर पे डाल के तो लटका दें। नेक्स्ट ईयर तक के लिए ये बिल्कुल सेफ़ रहेगी। इसके अंदर से और बाहर से हर जगह से ये ना तो कोई स्मेल आएगी, ना ही इसका लेदर उतरना शुरू होगा। ये मैंने बैक साइड से भी इसी तरह से कर लिया है। आप हैंड बैग पे भी, लेडीज़ के हैंड बैग पे भी ये ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं। जेंट्स की बेल्ट पे भी बिल्कुल सेम इसी तरह से आप ये पॉलिश लगा सकते हैं, उसको पॉलिश कर सकते हैं, क्योंकि उसमें भी अक्सर क्रैक्स आ जाते हैं तो पॉलिश की ज़रूरत होती है। यकीनन आज की वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।